क्या एक गुरु को अपने हर शिष्य की आध्यात्मिक स्थिति का ज्ञान रहता है?
देखो, जहां गुरु की आवश्यकता, और बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने, अब इसको अच्छी तरह समझ ले। जहां गुरु की आवश्यकता शिष्य को होती है तो भगवत कृपा से या सिद्ध लोक में जो संत बैठे हुए हैं, जनलोक, तपलोक, महरलोक आदि में, तो वो संत संत की चाबी घुमा देंगे, अर्थात वहाँ की अनुभूति वहाँ करा देंगे। जहाँ संत की आवश्यकता, जहाँ साधक को गुरु की आवश्यकता पड़ेगी, वहाँ गुरु शिष्य का संबंध वो जोड़ देते हैं। कैसे जोड़ते हैं? पहले जमाने में, आज से कोई 20-30 साल पहले, जब मोबाइल थे नहीं उस समय, तो एसटीडी होती थी।
जी।
जब किसी को भी नंबर मिलाना होता तो एसटीडी पे जाते थे, शायद तुमको पता होगा कि नहीं होगा, पता नहीं।
जी महाराज, Govardhan जब आए तो एसटीडी पे ही जाते थे।
हाँ, एसटीडी पे जाते तो एकदम नंबर नहीं मिलता, तो वो फिर जोड़ देता था, वो, वो घर से नंबर ही फिर बात कर सकते थे, वो वहाँ जोड़ के बता देता, माने वहाँ बैल बजती तो जोड़ता, मीडिएटर जोड़ता।
जी।
तो इसी प्रकार से शिष्य को जहाँ भी गुरु की आवश्यकता है पड़ेगी, तो वो जनलोक तपलोक महरलोक के जो ऋषि मुनि बैठे, वो समझो एक्सचेंज है, या फिर डायरेक्ट भगवान भी कई बार ये खेल कर देते हैं, स्वयं गुरु के अंदर प्रेरणा कर देंगे आकर के, और शिष्य को वही बात आपने देखा होगा कई बार, कई बार का बहुत बार देखा होगा कि जो प्रश्न लेके आप आते हैं, जब संत प्रवचन करते हैं तो आपके प्रश्न का उत्तर उसी समय प्रवचन में मिल जाता है।
जी।
उस समय होता क्या है, वो सिद्ध संत संत की तार जोड़ देते हैं कि ये उनके मन में, मन मन में डाल देते हैं। उनको आप नहीं पता कि मैं कौन सा प्रसंग बोल रहा था और मन में बात कहाँ से आ गई। फिर संत को तो पता चल जाता कि कोई ना कोई यहाँ बैठा होगा जिसका ये प्रश्न है।
प्रश्न। जी।
ये मेरे साथ कितनी बार ऐसा होता है। तो ये आपके प्रश्न का उत्तर है, बिल्कुल संतों की कृपा से, क्योंकि यदि हर समय पता चले संत को तो उनके भजन में विघ्न पड़ेगा, इसलिए तार हटा देते हैं। जैसे मोबाइल जब कोई नंबर मिलाएगा तभी तो टर्न टर्न बोलेगा, हर समय थोड़ी टर्न टर्न करता रहेगा।
जी।
इसी प्रकार संत अपने भजन चिंतन में या सेवा कार्यों में रहते हैं। यदि हर समय उनमें नॉलेज रहेगा कौन कैसा है तो पगला ही जाएंगे वो। तो होगा क्या, जब शिष्य को गुरु की आवश्यकता पड़ती है, ज्ञान की आवश्यकता पड़ती है, तो उस समय शिष्य के चित्त की स्थिति क्या है, उसको क्या उत्तर चाहिए, क्या प्रश्न करेगा, बिना करे ही गुरु के मन में सिद्ध लोकों से वो तार जुड़ जाती है और वही वो प्रश्न करके। और कई लोग मुझको कहते हैं आप तो अंतर्यामी, आप तो कोई अंतर्यामी नहीं भाई, यह सिस्टम है एक परमात्मा का, अध्यात्म जगत का सूक्ष्म जगत एक होता है। वो सूक्ष्म जगत दिमाग को घुमा देता है और हम भी समझ जाते हैं कि तार मिल गई है और कोई यहाँ बैठा है ऐसा व्यक्ति जिसके कारण से मन में ऐसा आया, प्रेरणा संतों ने की है। तो कभी-कभी अंतर्यामी शक्ति भी सिद्धि आ जाती है, कभी-कभी, हर समय नहीं। और उन सिद्ध लोगों के संत वो मीडिएटर होता है, वो मिला देते हैं तारे, और फिर आपको लगेगा महाराज जी तो अंतर्यामी है।